नमश्कार आप देख रहे हैं प्राइम दीवी और मैं हुँ आपके साथ नंदिनी यादव वक्त हो चुका है उत्रपदेश की बड़ी खबरों का रुख करते हैं खबर की ओर अमबेटकर नगर में जिलादिकारी अविनास सिंग द्वारा टांडा होट का निरिक्षर किया गया जहां जिलादिकारी द्वारा बुनकरों के बीच जाकर किये जार है कपड़ा बुनाई के कारेों का जाजा लिया गया साथी बुनकरों के बीच पहुँचकर उन्होंने मशीनों का भी जाय जा लिया और उद्योगों को किस तरह बढ़ावा दिया जाए उस पर विस्तार से बुनकरों के साथ विचार विमश किया महीं निरिक्षर के दौरान बुनकरों द्वारा छोटी छोटी समस्याएं डियम से बताई गई जुसे जिलादीकारी ने संग्यान में लेते हुए नस्तारित करने के लिए आश्वासन दिया है रमजान के महीना में हज यात्रा के लिए मुसल्मान सौदी अरब के मक्का जाते हैं और हर साल की तरह इस साल भी संभल से हज यात्रियों के जथे जानी है लेकिन संभल में हज यात्रियों को दी जाने वाले सुवधाएं ना के बराबर है बताया जा रहा है कि हज यात्रियों को जब जाज के नाम पर कभी जिला स्पिताल कभी सामुदाई किंद पर चक्कर लगाएं तो उनमें आक्रोश पन अपने लगा और उन्होंने ट्वीट के जरिये अपनी पीड़ा मुख्यमंत्री और डीम को दी है क्या बात कहां हो नहीं है कौन सी जाच कहां होई और फिर हम मिले उन्होंने भी कोई सब्सक्राइब बहुत परेशान है और यहां कोई भी सेलीशन नहीं हुआ अब हज़त क्या नाम है आपका अब जैसे कि आप यहां पर जिल आस्पटाल पर जाचे कराने आए आए थे क्या आपकी जाचे हो चुकी है कोई किसी तरह की सुनमाई नहीं हो रहा है। आहा है? तबेट सच साल लेकिन अपने काम कर भाग रहे हैं नहींद दे रहा है? किस संबंदम को नहीं इस लुए था है? में हज का जो है मैडिकल से डिवीड बनवाने आया था लेकिन को भी किसी तरह किसे नाम है आपका मुहमद राशिट राश्र साथ यहां कैसे आना हुआ है कि सरकारी डॉक्तर की चाहिए तो उससी तिसे ले में आना हुआ था कितना टाइम होगाए आपको फेस कर नीवाट है कि हम पहले हम यहां चाहिए उन्हों नहीं वाले चाहिए तो अब हमारे बाद कोई फ़र नहीं है कि अभी आपका कोई आप आप पर गए लेगए और आप नाम है आपका मेरा नाम रफादली है महुला पोड़ घरभी से हूँ मैं यहां पर कैसे आना हुआ यहां पर हच के लिए मेडिकल बनवाने के लिए आए दे कितना टाइम हो गए आपको हमें तो होगा दो तीन गंट होगा है यहां पर क्या सामने परिशानी आ रहे हैं पहले कितने लोगों को इस परिशानी का सामने करना पड़ ला है यहां आज तो 10-15 लोग आजे भी आएंगे सहरनपुर के स्मार्ट वार्ट्स छर्चट में बीते लगबग एक सब्ता से कई कॉलोनियों की जलापूर्थी बाधित है और छेत्रवासी परिशान है छेत्रवासियों का कहना है कि रमजान के महीने में नहाने को क्या पीने को भी पानी नहीं मिल रहा है छेत्रवासी कि एक अधस्तुन से Pacific के पास क्ति यहां पानी नहीं है पास तेनसे परिशान है पानी की वज़ें तक कि अधसी परसवास士 उन्मल मृक्स एक्प्रूर्ट का शहां है पानी की वज़े से पहले भी ती दो दो ड़ए में ने सर हो गए वहाँ जब भी पानी नहीं हो आता पानी की वज़े से परशान है और पानी हर टेम चाहिए सब्सक्राइब आपका नाम अबदुलके लुए्ट समस्से और धान के महिनें में खास्त अधर सोथ किये दिन तो मैं मिलता ही मिलता हुगा के बारा बज़े मिलेगारा बज़े मिलेगा थास बजब वर्म कीम लगता कल्पी पार सथ साहां में टेंक कड़ा गरवाया उनकी भी कोई सुनवाई नहीं हो रहे हैं कि दिकारी सुनी रहे बताओं क्या करें को घरी बाद में अराद भी बाल्टे ठाओ फिर रहां सरकारी नहीं पर सुविदानी और यह अब तो कम तकम जाने आज मुझे 6-7 दिनों के पानी की दिक्कत हो रहे ही क्या मांग करें लगा समय कोई समयदान नहीं हो पा रहा है अब बहुत प्रेशानी सामने करना पड़ रहा है जो मचछीद से कुछ मजीद से इस्तमाल करा जारा कुस सरकाई नलका है इसमें से ला लाक है करना पड़ा परिशान है क्या करें बताएं नलका का पानी गंदा है इसमें मेश्यंद आती है बहुत बुरी तो क्या मांग करेंगे आपको परिशे नीवर्बान पार्षात हाजी गुलशेर वार्ड नमर 66 वार्ड 66 जो है कागों में इसमार्ट हुआ है या तरह दल पर भी इसमार्ट है क्योंकि लगाता आप देखा जा रहे हैं पांच दिन से कलोनी में पानी नहीं है शेतरवाजी पर एक तो कोई फोन उठाने के लिए तो यह नहीं क्योंकि अपनी छुटिया मना रहे है चुटिया चल रही है बेवकूप पार्षाद है हम अगर चाहेंगे दो घंटे भी अगर मोबाइल जी सोचेंगे कि रिली ले रोज रमदान है तो हमारी तो ऐसी तैसी करते हैंगे है डियस्पी बने विशाल गुपता को बधाई देने का सिलसला तेजी के साथ चल रहा है विशाल के इस्ट मित्र नाते रिष्टिदार विशाल को उसकी उपलब्धी पर बधाई देने के लिए उसके घर पहुंच रहे हैं भाश्पा नेता और पालिका अध्धक्ष पद क कि संभावित उमिद्वार सुनील कुमार गुपता ने विशाल के आवास पर पहुंच कर मल्यार पढ़ कर विशाल गुपता का स्वागत किया आप एक छोटे सहर से डियस्पी जैसे पद पर पहुंचे हैं क्या संगर साय आप और कैसे आप इस मुकाम तक पहुंचे हैं प् संभल में जिलादिकारी मनीश बंसल ने विकास खंड बहजोई के ग्राम पाठकपुर में किसानों की फसल उत्पादक्त को लेकर इस तलिह निरिक्षड किया बताये जारा कि जिलादिकारी ने किसान सुबोध कुमार शर्मा पुत्र फतेह पाल के खेत में जाकर क्रॉप कटिंग के कारिका निरक्षड किया है और निरक्षड के दोरान फसल को निकलवा कर उसके अनाच को क्रॉप कटिंग के मानक के अनुसार माप करवाई जिसमें जिलादिकारी ने बताये कि क्रॉप कटिंग सभी चनपदों में किये जाते हैं और इसमें रेंडम आधार पर कुछ खेतों को चुना जाता है जिनकी उत्पादक्ता का आकलन त्रिकोडिये आकरिती में के खेत को काट कर उसमें कितनी उत्पादक्ता हुई है अगर चनपद में उत्पादक्ता मानकों से कम रहती है तब उन किसानों को फजल बीमा यूशना के अंतरगत लाब दिया जाता है जो की पूरी तीनों तहसीलों में विभिन स्थानों पर और मंडियों पर खोले गए हैं इसमें किसानों को अपना जो गेहूं है वो अगर लेकर जाएंगे तो मिनिमूम सुपोर्ट प्राइस पर उनको अपना गेहूं विक्रे करने में बहुत ही सुविदा मिलेगी वहाँ पर किसानों की सुविदा के लिए अन्य जो आवश्चक चीज़ें हैं चाया पानी और बैटने की विवस्ता ये सबी चीज़ें करवाई जा रही है और सभी केंदर प्रभारियों को बहुत ही सकती के साथ ये नरदेश दिये गए हैं बम से उड़ाने की सुचना पाकर जिलाप्रशासन के आला अधिकारी और पुलिस के आला अधिकारियों ने मौके पर पहुँच कर निरक्षड किया है साथी आपर पुलिस अधिक्षड दिगंबर कुश्वाहा ने इस मामले की जानकारी दी वहीं एसोजी टीम और पुलिस टीम के ओर से युवा का लोकेशन से पता लगाया गया है और उसे पकड़ भी लिया गया है आज दिनांक 8-4-2023 को देख के करीब दो बजी एक ब्यक्ति द्वारा 112 पर कॉल करके यह सुचना दी गई कि मैं अफगान खान पुत्र काले खान गलीने बरुन चार्ज संजय नगर दिवियापूर का रहने वाला हूँ उसके बाद इसने फोन काड़ दिया और अपना फोन आप कर दिया इस सुचना को सिरिशनी लेते हुए थाना दौरा मेरे दौरा पूरी थाने को परिसल को सर्च कराए गया बुलंद शेहर में अनूप शेहर की जीपी विश्विद्दाले का वार्षी कोसव अंतिका दोहजार तीस और पुरसकार वितर समारो धूमधाम के साथ मनाये गया जहां छात्र छात्राओं ने मनुहारी सांस्कृतिक कारेक्रम प्रस्तूत के इसके साथ ही मेधावी छात्र छात्राओं को पुरसकृत भी किया गया मही कारेक्रम का शुबारम अतितियों द्वारा मास सरस्वती की प्रतिमा के समक्ष दीप्रज्वलित कर किया गया और वार्षी कोस्तों में आए हुए सबी अतीतियों का विश्विद्दाले परिवार के ओर से भब स्वागत किया गया। करना चाहिए क्यांकि हमारी जो लेवल इंटेलिजेंस है बच्चों में बहुत बहुत बढ़ी है। जिसको चांस मिलता है वह आगे निकल जाता है। ज्यायतर अमिर्का में और लंदन में जो की पोस्ट हैं। आप देखिए आप मिनिस्टर लेवल पर आ रहे हो लंदन में अमिर्का में। तो मेरा यह है कि इन जिन बच्चों को पिछले एक हजार साल से मौका नहीं मिला। और विरियस रीजर्स देश आजाद नहीं था। तो यह अच्छी है कि पुरानी हमारी लेवल उप इंटेलिजेंस है वह काहिम रही। अम मौका मिला है तो उसमें हमको जितना बढ़ा सके फिरोजाबाद के शिकोहाबाद थानाशित में नकली और कच्ची शराब बनाने के गोरक धंदे का पुलिस ने च्छापा मार कर खुलासा किया है। इसे जो शिकोहाबाद और जो हैं एक्साइज इस्पेक्टर हैं इन्नों की एक संजूट कारवाई हुई है जिसमें हम लोगों ने शिकोहाबाद ती गिहार कॉलोनी से एक राकेश गिहार को एरेस्ट किया है उसके घर से और उसके पास से 240 लेटर कच्ची सराब और लगब प्रियागराश में लूट की घटना को कट्टे की नोक पर अंजाम दिया गया फोलपूर थाना के पूरे बिहारी कपसा मोड बंदरा फिलिंग इस्टेशन पर लूट की घटना हुई वही फोलपूर पुलिस के हाथ बदमाशों से दूर हैं 24 घंटे बीतने के बाद भी बना कर रखा हुआ है संभल के थाना छेत्र एचोड़ा कबो के गांव तातार पूर में रोड ग्रामिडों ने चोरो को बेट्रों सहीद पकड़ कर पुलिस को सौब दिया है बताया जारा कि लगातार बढ़ती चोरी की घटनाव से परिशान ग्रामिडों ने कड़ी मेहनत के बाद दो चोरों को पकड़ कर पुलिस के हवाला किया है और दो चोर भागनी में सफल हुए महीं थाना प्राभारी राकेश कुमार पुलिस बल के साथ खटना इस्थल पर पहुँचे और बेट्रों सहीद दोनों चोरों को थाने लिया है और कानूनी कारिवाई में पर लिए उसका पहले दर दिन पहले दो ठेक्टरों के उन्होंने उतारे फिर मौसम पुर्मत आरे इंका बैंग्या पूरा बना हुआ है कल जो बैट्रे उतारे हो किसके थे वो थे एक ब्रंपाल है और एक उठ्डू है आपका क्या नाम है मेरा नाम भूपेंदर सीथ है कह पर संदिक परिस्टियों में घर में आग लग गई जिसके बार पुरा घर जलकर खाक हो गया आग की लपटे दे कर ग्रामिडों में हरकम मच गया वहीं प्रत्यक्ष दर्शियों के अनुसार नशे में होनी के वज़न से युग ने घर में ही आग लगा दी फार ब्रिगेड और ग्रामिडों की मदस से आग पर काबू पाया गया ये मामला महराजपूर थानाचित के दिबियापूर गाव का है बारा बंकी जिले के राम नकट तहसिल सुरत गंश ब्लॉक के अंतरगत करमुलापूर ग्राम पंचायत के परमिश्वर पुरवा में सिलेंडर फटने से लगी आग से एक दरजन से अधिक घरों की समाज जलकर वहाँ पर राख हो गया बताया जाराए कि सुबह अचानक घरों में आग लग गई और एक दरजन से अधिक घरों की कई समाल जनकर राख हो चुका है वहीं पर तहसिल प्रशासन अपने लेकपाल कानून को भेज कर ज आग कैसे लगी रहे हैं आग इसे सब लोग खेत में चले गए पताने कैसे लगी तैसिल प्रशान से कुछ लाहा समगरी दी गई है तिरपाल पल्ली मिला है खाने समगरी क्या दी गई है चावल कोटेदा देने गुरिया कौन से गाओ है कर्म लगार परपन वेश्व परवाद तैसील बिलाग सूरत अईसे राम लगर आपको नाम क्या है नंद कुमार इब आग कैसे लगी रहे हम सब घर परहें रहा हम आउरत रहा हैं सब मंजूरी करी रहा हम तब जाखा सब घर कुरिया सब जला पड़ा कि आप लोग अवास नहीं बनेगा इस तक आप लोग आप लोग आप लोग आवास नहीं बनें क्या विज़तक्त कर रहा हैं कि यह आग क्यसे लगे रहा है आग कैसे लगे नव वेसला लगे आग कैसे लगे रहे का जनी आगे बार बर रह तो पोरे घर कर कत्य खण बरें यह नव बजे नव बजे हैं आप लोग ने मुश्वान कैसा का हुआ है नसकान हमास बहेंगा कुछ नहीं पच्छा इस तीज कानपूर में कल्यांडपूर CSC से चोरी एक दिन की बच्ची को पुलिस ने बरामत कर लिया है साथ ही बच्ची चोरी करने वाली महिला को भी पुलिस ने अरेस्ट किया है महिला ने बताये की माना बनने की वज़े से महिला को उसके पती रिये छोड़ दिया था और बाशपन के तानों सी ठूट कर उसने बच्चा चोरी किया है फिलाल पुलिस महिला को कोट में पेश करने के बाद जेल भीजेगी थाना राजपुर जनपर कानपुर डिहार पर मुखबे खास के द्वारा यह सूचना दी गई कि ग्राम गुआर थाना राजपुर में एक महिला एक नवजात शिशू के साथ में संदिक दवस्था में देखी जा रही है जब इस महिला से गहर लूप से पूचताच की गई तो पित्रम दर्श्था जो तक्थे सामने आये हैं वो इस्तिकार है कि इस महिला का नाम पूजा यादव है इसके पती का नाम आलोक यादव है इनके विभा को करी 12-13 वर्ष हो चुग बेज़ोर में संदिक परिसित्यों में खून से सनी शव पड़ी मिलने से छित्र में संसनी फैल गई है जिसके बाद सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कबजे मिले कर पोस्ट मार्टम के लिए अस्पताल भीजवाया है और घटना की जाश परताल करने के आसपास लगे CCTV कैमरे को खंगालने में जुट गई है पुलिस को CCTV कैमरे में एक हत्यारे की ओर से इस घटना को अंचाम देने का सुराग हाथ लगा है फिलाल पुलिस कई पहलूं से इस पूरे घटना करम की जाश परताल कर रही है जी नाम पताई अपनों यहाँ लगों से चला है जो लड़का रहता ना हो नाम तो उसका मुझे नहीं मालूम लेकिन उसने मुबाईल पे एक लड़के को बताया था उस लड़के ना हमें बताया था हमें आज सुबा नो बजे पता चला है अभी के लिए उत्रपदेश की खबरों में बस अतना ही देश्विया की तमाम खबरों के लिए देखते रही प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार